तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अध्याय तीन में आगे बढ़ते हुए आज हम करेंगे प्रश्नावली तीन दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक एक का ये दूसरा सवाल। तो बहुत अच्छे से देखना, इस सवाल को हमें विलोपन विधि से भी हल करना है और प्रतिस्थापन विधि से भी हल करना है। बाद में बताना है कि कौन सी विधि ज़्यादा आसान है, ज़्यादा उपयुक्त है। तो चलिए सबसे पहले देखो, हमें यहाँ पे दो समीकरण दिए गए हैं। पहला समीकरण ये दिया गया है और दूसरा समीकरण ये दिया गया है। तो हम लिखेंगे दिए गए समीकरण युग्म और फिर इसके बाद दोनों समीकरण लिख लेते हैं। सबसे पहला समीकरण है तीन एक्स धन चार बाई बराबर दस, इसे हम बना लेते हैं समीकरण एक। और दूसरे नंबर पे दिया गया है दो एक्स माइनस दो वाई बराबर दो, इसे हम बना लेंगे समीकरण दो। इतना कर लोगे, ठीक है। अब सबसे पहले हमें करना है प्रतिस्थापन विधि, तो हेडिंग डाल देंगे प्रतिस्थापन विधि से। तो प्रतिस्थापन विधि में हम दोनों समीकरणों को नीचे लिख लेते हैं। ये है अपना समीकरण एक और ये नीचे वाला ये हो जाएगा समीकरण दो, ठीक है। तो समीकरण एक और समीकरण दो से हमने दोनों समीकरणों को लिख लिया। अब प्रतिस्थापन विधि को बड़े ध्यान से समझना है। प्रतिस्थापन विधि में होता क्या है कि समीकरण एक से शुरुआत होती है, तो हम लिखेंगे समीकरण एक से, ठीक है। बहुत अच्छे से समझते जाना। हम क्या लिखेंगे, समीकरण एक से। अब जो समीकरण एक होता है उससे हम समीकरण तीन बनाएंगे, x का मान निकालेंगे। तो पूरा समीकरण एक लिख लेते हैं, तीन एक्स धन चार वाई बराबर दस, ये है पूरा समीकरण एक। अब इसमें हम क्या करेंगे कि यहां से हमें x का मान निकालना है, तो y वाला जो पद होता है ना उसका पक्षांतर कर देंगे। तो अगले स्टेप में आएगा तीन एक्स, ये y वाला पद नहीं लिखेंगे बल्कि बराबर दस लिख लेंगे, बराबर दस लिख लिया। अब जो y वाला पद है इसको इस तरफ लेके आएंगे तो प्लस का चार वाई था, माइनस का चार वाई हो जाएगा। इसके बाद ये जो तीन है ये गुणा में है, तो गुणा वाली संख्या कहाँ आ जाती है, बटे में। तो x बराबर आ जाएगा दस माइनस चार वाई और बटे में आ जाएगा तीन, ठीक है। इसे हम बना देंगे समीकरण तीन, ठीक है, समझ पा रहे हो ना। तो समीकरण एक से x का मान निकाल दिया। देखो समीकरण एक से किसका मान निकाला, केवल x का। जैसे ही यहाँ पे x अकेला हो जाए, यहाँ पे तुम समीकरण तीन बना सकते हो। इतना कर लोगे बताओ, समीकरण एक से क्या बनाना है, समीकरण तीन। अब जो x का मान आया है दस माइनस चार वाई बटे तीन, ये कहाँ रखोगे, समीकरण दो में। कहाँ रखोगे, समीकरण दो में। कहाँ पे, x की जगह पे। तो लिखेंगे X का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, चलिए रख लेते हैं। तो दो लिखा है तो दो तो हम लिखेंगे ज्यों का त्यों, लेकिन दो के बाद क्या लिखा है x, तो x का तो पूरा ये मान है तो यही रख दो, दस माइनस चार वाई और बटे में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, कोष्टक कर देंगे बंद। तो दो के बाद x का मान रख गया, उसके बाद ये पूरा समीकरण ज्यों का त्यों, क्या है माइनस का दो वाई और बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब इसके बाद ऊपर नीचे के अगर कट रहे हैं तो काट देना, नहीं कट रहे हैं तो ऊपर वाली संख्या का इसमें भी गुणा होगा और ऊपर वाली संख्या का इसमें भी गुणा होगा। तो चलो कर देते हैं, दस दूनी बीस, बीच में जो चिन्ह लगा रहता है वो चिन्ह ज्यों का त्यों लगा देना, और फिर दो चौके आठ, तो आठ वाई हो गया। जहां तक कोष्टक है वहीं तक गुणा होगा, इसमें मत कर देना, ठीक है। और बटे कितना रहेगा, बटे अपना जो भी था, तीन था तो तीन ही रहेगा, और बाकी ये सब ज्यों का त्यों, तो माइनस दो वाई बराबर दो। अब इसके बाद हम क्या चाहते हैं कि एलसीएम करेंगे, क्योंकि इस इन दोनों पदों के बटे में तीन है, तो तीन अगर इससे गुणा कर लेगा तो इसके भी बटे में आ जाएगा, तो त्रियक गुणा हो जाएगा बाद में। तो अभी करना है एलसीएम से गुणा, तो तीन से तीन गुणा करेगा दो में, ये दोनों पद ज्यों के त्यों, यानी 20 माइनस आठ वाई, इनको हमने ज्यों का त्यों लिखा, ठीक है। फिर माइनस लगा है तो माइनस लगा दिया। अब तीन ने गुणा किया दो से, तो तीन दूनी छह वाई हो गया। अब जैसे ही तीन ने दो में गुणा किया तो अब सबके बटे में तीन लिख सकता है। अभी केवल देखो इन दो पदों के बटे में बस था, इस तीसरे पद के नहीं था, लेकिन अब तीनों पदों के बटे में तीन लिख गया। ऐसा क्यों हुआ है कि तीन जैसे ही इसमें गुणा कर लेगा तो तीन दूनी छह बाई हो गया, अब सबके बटे तीन हो गया, तो बराबर लग के अब ये दो लिख सकते हैं हम, और दो के बटे कुछ नहीं है तो हम एक मान सकते हैं। और अब हम कर सकते हैं तिर्यक गुणा। क्या कर सकते हैं, तिर्यक गुणा, ठीक है। करने पर तो तिर्यक गुणा करेंगे तो क्या होगा, एक वाली एक का गुणा इसमें होगा और तीन का गुणा दो में होगा, तो एक का गुणा इसमें करोगे ये पूरी संख्या ज्यों की त्यों आएंगी, मतलब बीस माइनस आठ वाई माइनस छह वाई बराबर है तो बराबर लगा दिया। अब तीन का गुणा दो में होगा तो तीन दूनी छह आ जाएगा। अब बाई बाई एक तरफ, संख्या संख्या एक तरफ कर लेंगे, ठीक है। तो बाई बाई एक तरफ कर लेते हैं और संख्या संख्या जो है एक तरफ कर लेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, माइनस आठ वाई हमने बीस को छोड़ दिया, बीस नहीं लिखा क्योंकि बीस एक संख्या है तो संख्या के पास लिखेंगे, तो फिर यहाँ से लिखा हमने माइनस आठ वाई माइनस छः वाई, ठीक है, बराबर ये छः पहले से था, ये प्लस का बीस पक्षांतर कर दो तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का बीस। प्लस का क्यों था, क्योंकि कोई भी चिन्ह नहीं था तो प्लस का ही माना जाता है। अब माइनस का आठ और माइनस का छः तो कितने हो जाएंगे, आठ छः चौदह, तो माइनस का चौदह वाई हो जाएगा और बराबर बीस में से छः घटा लो कितने बचेंगे, और मुझे बताओ फिर कितने बचे, माइनस के चौदह ही बचे, ठीक है। तो ये आपको लिखना है। इसके बाद दोनों तरफ से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा चौदह बाई बराबर चौदह। अब चौदह गुणा में है तो गुणा वाली संख्या कहाँ आ जाएगी, बटे में आ जाएगी, तो बाई बराबर होगा चौदह बटे चौदह। तो समान संख्या बटे में हो तो उत्तर एक आता है, तो यानी बाई का मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। ये देखो अब बाई का मान जैसे ही आता है ये समीकरण तीन में रखेंगे, तो ये समीकरण तीन ये है, यहाँ पे रख देंगे तो x का मान आ जाएगा। तो चलिए रखते हैं, तो अगले पेज पे लिखेंगे बाई का मान समीकरण तीन में रखने पर। अब मुझे आप एक बात बताओ, देखो ये देखो ये है बाई का मान अपना, मैं आपको दिखा देता हूँ, बाई बराबर एक और समीकरण तीन ये है, समीकरण तीन है x बराबर दस माइनस चार, बाई की जगह पे एक रख जाएगा बटे तीन। तो चलिए लिख लेते हैं यहाँ पे कि समीकरण तीन था x बराबर दस माइनस चार, बाई की जगह पे रख दिया हमने एक और बटे कितना था, तो बटे तीन था। आगे बढ़ते हैं तो x बराबर दस चार एकम चार और बटे कितना हो जाएगा, बटे तीन हो जाएगा। अब दस में से चार घटाओ तो कितने बचेंगे, तो छः बचेंगे, ठीक है, छः बटे तीन, तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, तो x बराबर कितना आ गया, दो आ गया। तो x का भी मान आ गया, y का भी मान आ गया, तो लिखेंगे अतः x बराबर दो कॉमा y बराबर एक समीकरण युग्म का, समीकरण युग्म के हल हैं, समीकरण युग्म के अभीष्ट हल है, अभीष्ट हल है, हल है। ये हो गया। अब हम करेंगे विलोपन विधि, ठीक है। तो ये तो प्रतिस्थापन विधि आ गई, अब विलोपन विधि से करना है तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं ताकि पूरा एक सवाल पूरा पेज में बन जाए। तो हमने हेडिंग डाल दी विलोपन विधि। अब हम दोनों समीकरणों को लिख लेते हैं जो यहाँ पे हमें दिए गए हैं। ये दोनों समीकरण हम यहाँ पे लिख लेते हैं।
ये देखिए, अब हमने दोनों समीकरणों को लिख लिया। अब विलोपन विधि में हम क्या करते हैं, या तो x को विलुप्त कर सकते हैं या तो y को विलुप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम y को विलुप्त करेंगे तो देखो ऊपर वाले समीकरण में तीन पद हैं, एक दो तीन। नीचे वाले समीकरण में भी तीन पद हैं, एक दो और तीन। तो ऊपर वाले समीकरण में गुणा होगा नीचे वाले समीकरण के y के गुणांक का। y के साथ में कितना लिखा है, दो। तो ये जो दो है ये गुणा करेगा इसमें, ये गुणा करेगा इसमें और ये गुणा करेगा इसमें। तो लिखेंगे कि समीकरण एक में कितने से गुणा, दो से गुणा। माइनस प्लस कभी नहीं देखना, केवल संख्या देखना है। संख्या के आगे कौन सा चिन्ह है ये बिल्कुल भी नहीं देखना होता विलोपन विधि में, केवल संख्या देखनी होती है। तो समीकरण एक में दो से गुणा तथा फिर लिखेंगे तथा फिर समीकरण दो में कितने से गुणा, तो ऊपर वाला बाई का जो गुणांक है चार, चार इससे भी गुणा करेगा, इससे भी करेगा और इससे भी करेगा। तो लिखेंगे तथा समीकरण दो में चार से गुणा करने पर, चार से गुणा करने पर। अब ध्यान से देखते रहना, ठीक है। चलो करते हैं। पहले दो का करेंगे तो तीन दूनी छः, ध्यान रखो संख्या दो का गुणा हो रहा है बस। तो दो तिया छः एक्स, फिर जो चिन्ह लगा है वो ज्यों का त्यों रहेगा। इसमें करो दो चौके आठ, आठ वाई, फिर बराबर लगा है तो बराबर आ जाएगा। फिर दो का करोगे दस में तो दस दूनी बीस। एक नया समीकरण बनेगा जिसे हम समीकरण तीन बना देंगे, ठीक है। अब ऊपर वाला, ऊपर वाला जो चार है इसमें करेगा, इसमें करेगा और इसमें करेगा, तो चार से करो चार दूनी आठ एक्स, फिर माइनस लगा है तो माइनस लगा दो, चार दूनी आठ वाई। देखो ये वाई के गुणांक समान हो गए ना, और ये कट भी रहे हैं, और फिर बराबर लगा है तो बराबर लगा दो, फिर चार दूनी आठ। एक नया समीकरण है, इसे समीकरण चार बना दो। अब जो हमने बाई के गुणांक समान करे हैं, अगर उनके चिन्ह अलग अलग हैं तो लिखेंगे जोड़ने पर, क्योंकि ऑलरेडी कट रहे हैं। लेकिन अगर समान चिन्ह होते तो लिखते घटाने पर। तो घटाने वाली प्रोसेस में होता क्या है कि नीचे वाले समीकरण के चिन्ह बदल जाते, यानी माइनस का है तो प्लस का हो जाता, प्लस का है तो माइनस का हो जाता, ये चीज रहती। लेकिन यहाँ हमें चिन्ह बदलने की जरूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये प्लस का आठ वाई है, ये माइनस का, ये तो पहले से ही कट रहे हैं। वही हम चाहते हैं कि एक मान विलुप्त हो जाए, तो बाई विलुप्त करेंगे, यानी बाई को गायब करेंगे तो एक्स का मान आ जाएगा।
तो हम यहाँ पे लिखेंगे केवल जोड़ने पर, ठीक है, क्योंकि हमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, जो ऑलरेडी कट रहे हो तो उनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करते, तो लिख देंगे जोड़ने पर और एक लाइन खींच देंगे। और जोड़ने जोड़ने से क्या होता है, देखो छः एक्स और आठ एक्स, आठ छः चौदह, तो चौदह एक्स बचेगा, प्लस का आठ वाई और माइनस का आठ वाई दोनों कट जाएंगे, तो दो बराबर का एक बराबर लगेगा। और बीस और आठ कितने हो गए, दोनों जुड़ के अट्ठाईस हो गए, है ना, तो अट्ठाईस लिख लिया। तो यहाँ से अब हम आगे बढ़ेंगे तो जो गुणा वाली संख्या वो बटे में आएगी, तो अकेला x छोड़ो यहाँ पे, चौदह को मत लिखो क्योंकि चौदह को बटे में लाना है। अट्ठाईस लिखा था पहले, बटे में कौन आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। तो चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी x बराबर कितना हो जाएगा, तो x बराबर दो हो जाएगा। ये x का मान आ गया। अब विलोपन विधि में जो भी x का मान आता है वो हम समीकरण एक में रखते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि x का मान, यहाँ पे लिखेंगे x का मान कहाँ रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर बन जाएगा ना यहाँ तक। देखो रखने पर, अब समीकरण एक उठा लो, कहाँ पे है ये देखो, तीन एक्स धन चार वाई बराबर दस है, तो तीन एक्स की जगह पे मान रख दो, दो है ना एक्स का मान, तो कोष्टक में रख दिया, तीन एक्स लिख गया, फिर प्लस में कितना है चार वाई, देखो ये लिखा है ना चार वाई प्लस में बराबर दस, तो बराबर दस लिख लिया। अब देखो तीन दूनी छः और प्लस कितना है चार वाई और बराबर कितना है दस। अब संख्या संख्या एक एक तरफ कर लो, तो छः यहाँ पे है, तो अब अगले स्टेप में छः नहीं लिखेंगे, केवल चार वाई लिखेंगे, क्योंकि जिसका पक्षांतर करना उसको नहीं लिखना। फिर चा, चार वाई बराबर दस ये पूरा लिख दिया देख के, फिर इसका इसको इस तरफ ले आओ, तो प्लस का छः था तो इस तरफ आया तो माइनस का छः हो गया। अगले स्टेप में चार वाई बराबर, देखो दस में से छः घटा दो, कितने बचेंगे, चार ही तो बचेंगे ना। अब ये चार गुणा में है तो गुणा वाली संख्या बटे में लेके आओ, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा चार बटे चार, चार से चार कट गया, कितना आया एक, तो वाई का मान एक आया और एक्स का मान दो आया। देखो ऊपर एक्स का मान दो है, वाई का मान, तो ये हो गया हल। तो लिखेंगे अतः x बराबर दो और y बराबर एक, समीकरण युग्म के हल है। समीकरण, या फिर ऐसा भी लिख सकते हैं दिए गए समीकरण युग्म के अभीष्ट हल है, ठीक है। तो दोनों भाषाएं ठीक है, करेक्ट है, अभीष्ट हल है। तो ये हो गया, ठीक है। तो चाहे विलोपन विधि से करो चाहे प्रतिस्थापन से, आंसर तो सेम ही आएगा बिल्कुल। तो अपन देख सकते हैं कि अपने आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट आए हुए हैं। अब आपको अच्छे से नोट करना है, तो सबसे पहले प्रतिस्थापन विधि लिखिए, तो यहाँ से नोट कर लो।
इसके बाद यहाँ से, इसके बाद ये, फिर इसके बाद ये लिखना है। वीडियो को रोक रोक करके लिख सकते हो, ठीक है। फिर इसके बाद ये है विलोपन विधि, इसके बाद यहाँ पे, फिर ये, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये सवाल अच्छे से कर लोगे और समझ भी आ गया होगा। एक बार प्रैक्टिस कर लेना और नोट्स बनाते जाना। नोट्स ब्रह्मास्त्र हैं, ये समझो। आपको जब रिवीजन करना होगा तो नोट्स ही काम आएंगे। और बाकी प्लेलिस्ट आपको दिख रही होगी यहाँ पे, तो प्लेलिस्ट से आप प्रॉपर पढ़ाई करके अपनी तैयारी को बहुत अच्छा कर सकते हो। तो रिवीजन करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.